आप इस कमीद के साथ अभी जी यहाँ पर सालन गरम कर रही है माशालादी जैसे आप इस देखा था तो अभी अभी जैसे अभी यहाँ पर आकर बैठा कर बास्ता वगरा जैना हमने बना लिया काम कर रही हूं और अब बारी आते हैं आप अभी जैसे अभी मेरा शुरुत्ता विच्छा को आपकी जोंगी मेरा शुरुआ चुका है और मोतल भी भी खाद है अभी अभी मेरा शुरुआ है अभी मत अभी नश्ती आई ने था कि बतन लगरा जहूने था और उसके बार जैना मेराश का बनाऊगी अब मोटर भी तैंकी फुल ओगई है, शुप तैंकी में खंडा पानी सा तो इसलिए मैंने मोटर से लाई है रांका कि इसमें जो ना, गरब पानी आ जाएगा उस तैंकी बतन होगा रा, लेकिन तैंकी लिया न, तोन ही परीशी को, अभी अभी मैंने चलाई है, तो आप सब यहां पर क्यों आगे हैं आप चलो कबरे केंदर पैसे जा रही हूं बड़ नहीं है और अलहमदो इल्ला जैसे सुबा वाले भी लोग में हमने आपको दिखाया था कि मोसम जो है ना काफी खराब था सही नहीं था मतलब यह स्मोक वगरा और हल्की हल्की जो ऐसा ऐसे लग रह लेगे लेकान अलहमदोल्ला सुरज निकल आया था और अभी जो एना काफी नीचे जा चुका है सुरज दिखाई नहीं देता तो यह हलके हलके से आस्मान पर बादा लाए हुए धूब भी हल्की हल्की सी है रहती है और बाकी टैम जो है वो काफी हो चुका है असर की आजा तुझी अभी बरतन हो के मैं आजुकी हूँ और चुलावगरा जो है ना यह हमारा नीचे रखा है यहां पर तो अभी दर्वाला जो है ना यह बंद कार देती हूँ तो यहां पर जी समान वगरा ही कठा कार रही हूँ यह दूद आ गया है चीनी पती और परतन धुले वह आ चुके हैं तो दर्वादा मैंने वैसे बंद कार दिया क्योंकर यहां से ठांड काफी ज्यादा आती है तो सुरंडर रखा है यह चार पाई के नीचे इसको हम खोल लेते हैं और यहां पर बैटके सबसे पहले जायन मैं चाए बनोंगी अलहमदल्ला जी चाए जो जो एना मेरी रैडी हो चुकी है यह दे कि अभी चाय को जो बाला लगा नहीं है और बच्चे जो एना सब तायार बेटे हैं कि जल्दी से चाय बने और हमने जो एना चाय पापा खाना है तो मैंने का कि सबसे पहरे चाय रेड़ी कर लेती हूं और इसको चाय पापा दे दूंगी ये खाएंगे और उसके बाद मैं आटा बगरा गूंदूगी और रोटिया बनाओंगी तो अभी चाय को बस एक दो मिनट दे रहे ये जैसे ही तयार हो जाएगी तो फिर ये पादे काई है क्योंके इब रहीम जो है ना सबसे ज्यादा जल्दी इब रहीम को होती है तो बजी ये टैब आठ चुकी है असचाय रेड़ी है ओड़ी सी देर बपिया हुँ थोड़ी सी देर एक मिनट मैं ये चल्दी से बना लो ने तो फिर आपको दे दूँगी, ठीक है? अपने हाथों में पापे उठाके ये खा रहे हैं तो अभी मेरी बारी आती है, आठाक गुनने की, क्योंकि बच्चों से मैं फ्री हो चुकी हूँ, ये अपना खा पी के फिर जो है ना स्कूल की तियारी करेंगे, और उसके बाद, आप कौन सा जाओगे, आप तो नहीं जाओगे ना, आपको भी टीचर नहीं आने लेती, तो ये जो है ना, वसीम और मोस्फिरा जाएंगे, और अभी चाय पापा खा रहे हैं, मैं जब तक आठा गुन्ती हूं, आठा गुन्त के फिर जो है ना, रोटिया बनाऊंगी, ये जब तक तयार होंगे, अपनी तयारी करेंगे, तयारी करने के बाद, फिर रोटी बन परात का जो रखा हुआ था, मैंने का ये गरम कादू, और मेरा परातु का है, और अब लोटिया बनाना शुरू करती हूं, क्योंकि बच्चे को जो है लेख हो रही है, आठ बज गई है, सारे आठ बजे जो हैने, बच्चे मेरे सिकूल चले जाते हैं, मुझी ममा, मुझी मैं बना रही हूँ ना, फिर आप खा लेना, इसमें लाहर रही हूं, तो अभी रोटिया बनाना शुरू करती हूं, और सब बच्चे देखें, रोटी देखा है के बन रही है तो आगए है, तो अभी बनाओंगी तो फिर ये सब खाएंगे, खा के जो है ना फिर ये सुकू बहुख शुकुट से कठीग तो तो वी देखें, अपनी कुटोरी जो है ना डेखो ये अपना सोल्ण है ना जो है अकर शाय सी ना जो है ये नेची रखो और इख और रोटी जो ह? उसको बहूब खाने दो, रखो रोटी के उपर रह दो, पर रह दो वागी रखो चले अब खाओ तो रोटिया जो है ना वो मैंने बना ली है और मुस्पिरा वसीम वो चले गए सुकूल और खाना वगरा खाके नाश्ता करके धूप भी निकलती नहीं है तो इसलिए हाजरा जो है ना वो बिचारी नहाती भी नहीं है ऐसी ठंड की वजह से क्योंकि कमजोर का है अगर इसको जिस दिन नहिला दूँ तो फिर काफी ज़्यादा लग जाती है तो इसलिए कह रही है कि आज जो इना धूप निकल आएगी तो फिर मैं नहा लूँगी तो दौा करें अल्ला पाक से कि जल्दी से धूप निकल आया और आप लोग नहा लेना और कपड़े व सजार बनाया और जाकर अजाई में सो गई तो फिर बार में मुस्पिरा ने रोटियां बनाए रोटिया बना के फिर साब को खिला आे और ere ने फिर जोगायए और लोगेरा जो है ना वह सारे नुने कुलोज किया जी ममा अहीं नहीं नीं निकली मुझे पता है दरवाजा क्छला मच करो बेटा ये थन्डी हवा आते हैं अंदर आप दरवाजा बंढन निकली के दो अब कर दो अब आपMyaja तो आपि जो एना ये देख रहा है इबरहीईम के दूप निकला है मुझे कहरा है कि मभा दूप किने उल निकला है वगि लेकिन मुझे तो राय और शबाभाबी और ऐसके बाद अम्मी, अबूसब को फौत्की पर चले गए थे तो फिर अब मेरे छाचे वालए आगा हैं, फिर पूरी डार जो है ना, वह मतलब यहलोर वहाँ और आजाएंगे, वह आजाएंगे, वह तो आगा है, असलम भाई और मुखलस भाई और भाब समीना ये तो कल आ गए थे वापिस और आमध भाई का सुनाए कि वो आ जाएंगे तो फिर खाना वगरा जैसे ही वो उठेंगे तो खाना खाएंगे खाना काने के बाद ना फिर मैं कामकाई बाकी का जितना भी पड़ाएं वो करूंगी क्योंकि जारू भी लगाना ह यहां से बरतन वगरा सारे के सारे उठाने हैं और उनको खाना खिला के बाद में ये बरतन उठा लूँगे क्योंकि अभी ये रखे हैं ना एक जगह पे फिर मैं वो आए फिर बरतन उठाओं फिर जो है ना उनको खाना दूँ फिर चाए गरम करूं फिर जो है ना उनको च तो इसलिए कमरे के अंदर मैफूद रखे हैं तो मैफूद रहें तो इसको रखे रहें जैसाई लोगे नाश्ता कर लेंगे तो फिर बाद में आपको तमीज़ नहीं है जब बात कर रही होती हूं तो आप बीच में आकर बोल देते हो मैं चुन रही थी मैं सुन रही थी कई आप पानी मांग रहे हैं लेकिन जो एना एक मर्थबा बोलके फिर खामोश होके बैठ जाते हैं फिर मैं दोए दूगे देती हूं पानी गिरा दिया नीचे और सारा का सारा ना खराब हुआ पड़ा है फार्श तो मैंने का कि यह सब चीजें बाहर निकाल दूँ और उसके बाद जो है ना साइन के जो है ना सफाई कर दूँ अच्छे तरीके से जाड़ पहरे लगाऊंगी उसके बाद जो है ना पोचा लग पर यह कमरा जो है ना साफ हो जाएगा फिर दूसरे कमरे में जाड़ वगरा लगाऊंगी और फिर बरतन धुलाई करूंगी मुसम जो है ना कुछ इस तरह का बना हुआ है जैसे मैंने आपको दिखाया था यह देखें और मुझे लग रहा है कि सूरज जो है ना निकल रहा तो ऐसा लगता है कि सूरज जा रहा है और कभी उपर आ जाते हैं बादल तो फिर बिलकुल अंधेरा चा जाता है तो कवे वगरा उपर बैठे हैं तार पर और देख रहे हैं कुछ अपनी खाने पीने की चीज़ें और यहां पर मैं यह समान वगरा जो यहां से उठाती हू और इस कमरे की सफाई करती हूं सफाई करने के बाद फिर बाकी का जो भी काम काच होगा वो तो करती रहूंगी क्योंकि जैसे मैंने नाश्टा बनाया सब को खिला के फिर मैंने सैन का जाडू लगा लिया था जाडू लगाने के बाद बरतन जो भी मेरे फ्री थे सारे के सा नलके पर रख दिया उसके बाद जो है न अब आ चुकी हूँ यहां कमरे के अंदर और यह चीजह जो पड़ी है यहां से उठाती हूं तो फिर यह कमरे की सफाई करती हूं बिस्टर मैंने इकठे करके वहां रख दिये क्युक्ति अब भी जो है न दूसरे कमरे में आपके भा कौन कौन सा काम मैंने किया है और बच्चे भी है वो देखे बाहर खेल रहे हैं अबरहीम और हाज्रा क्योंके वसीम और मॉस्फिरा स्कूल चले गए है तो हाज्रा को छूटी है तो वो किचन में जोहना चाल के अभी जी यहाँ पर सालन गरम कर रही हूं क्योंकि मैंने फ्री तर तकरीबन साड़े बारा का हो गया है एक बजने वाली है तो अब यह अलहमदलल्ला सुरज भी निकलाया है और हवा तो वैसे भी चली होई होती है लेकन धूब जोहना कुछ निकलाया है तो मैंने क्या है कि यह सालन गरम करके उनको देदू और क्योंकि खाना मैंने भी खाया और आपके भाई ने निक कह या बच्चों ने जो है न वो तो खाल देए फिर जब हम खाते हैं तो फिर दुबारा कहते हैं कि हम बीन के साथ खाते है फिर जितना मोड होता है उनका वो खा लेते है तो यहां पर अभी इसको मैं गरम क़रनो तो फिर रोटी लेकर जात क्योंकर सुबह सुबह काफी ठांड थी तो मैंने हाजना और अबरहीम को कंगा लगा दिया बालो में और कपड़े वगरा चेंज करा दिया मैंने का आप जो अभी कपड़े वगरा चेंज कर लो और जब जिस दिन गरम धूप होगी तो उस टाम जो आपको मैं नहला दोंगी तो इसलिए अभी नहीं लगा हाजना के सार में कंगी लगा फिर उनको कपड़े चेंज किया आखों में शुरमा डाला हाजना को तयार किया और हाजना जो है अब रेडी हो चुकी है ऐसे हाजना हांजी अभी खाना जोहें नहीं कर चले गई है क्योंके मैंने सालन गरम कर ल मेरा भी बिलकुल मूड नहीं था खाना खाने को तो मैंने कहा जब आपके भाई उठेंगे तो साथ मिल के खालेंगे अभी जी नाश्ता जो हमने कर लिया है बरतन लेके जा रही हूं और करती हूं चाए गरम चाए गरना करके फिर चाए पीएंगे चाए पीने के बाद जो है कि सारे बरतन जो है ना वो खाली हो जाएंगे तो फिर इसको दो के रख दोंगी यहां पर मैंने जिलाया है सिलंडर और यह रखी है हमारी चाए तो अभी हम चाए को गरम करते हैं अलहम्दल्ला जी अभी यहां पर आकर बैठ गई हूं क्योंकि यह मशीन यहां पर मैं ल सब्यों के लेकर आई थी जैसे मैं आपको पिछली वीजियो में बटाया था कि कप लिए वहां वह सिलाई करूँगी लेकिट टैम नहीं मिलता था सर्दियों की वजह से घर का काम करते करते नहीं शाम हो जाती थी तो इसलिए जो है ना मैंने कप्रे शिलाई नहीं किये थे तो मैंने कहा कि वहां पर बैठे बैठे मुझे तो ठंड लग जाएगी तो क्यों न यहां बाहर मशीन उठा के रख दूँ और यहीं पर धूप का साया भी कुछ है और कप्ले भी सिलाई करती रहूंगी तो इसलिए मैंने फरेम से मशीन को बाहर निकाल दी और यहां पर आका रख दिया नीचे चटाई बिचाई है मैंने और उपर फरेम रख दिये मेशीन रख दिये और अभी जो है ना कप्ले कटे वाले रखे हैं तो मैंने का जितने कटेंग होई पड़ी है तो उसको जो है सिलाई कर दो तो यह देखें यह भी सूट कटा रखा है और उसके बाद यह वाला भी सूट कटा रखा है तो मैंने का कि अभी शुरू करती हूं इनकी जो है सिलाई करती हूं तो सिलाई कर लोगी फिर बाद में आपको दिखाओंगी कि कौन कौन से कप्ले जो है ना मैंने कितने कपले जो है आज सिलाई कर लिया है टाइम तो काफी हो चुका है ज एक भंटे में जितने भी इसलाही हो जाएंगे काड़ लोगी अलहमदल्द अब आचुकि नहीं डिखें मैंने किछन में टोमाटर लिया और धनिया यह चीजे जहां मैंने काट लिया और लगड़ी भी आचुकि यह क्यों कि यह पाई थे चार पाई के तो यह जो है ना तूटे पड़े थे फिर आपके भाइदे ने तूट बना दिया और यहां पर मैंने का आग जलाती हो मती की देख्ची में साग रिखा है उसको मंद्रा लगाऊंगी तो अलहमदल्ला जी जैसे मैंने आपको दुखाया था कि मैं आपको प्रे सिलाई करने बैठ गई हूँ और आपको यह भी पताया था कि पता ने कितने सिलाई करती हूँ कुछ सिलाई कार लेती हूँ या नहीं कार लेती लेकिन मैंने जो है न एक यह सूफ सिलाई किया है हाजरा क और यह इसकी शल्वीर में खमीज और दूसरा जो है ना यह आगई आजरा की शल्वार यह भी मैंने सिलाई कर लिया है कर दो कर दो हुए आजरा की तो पेहन कर दो क्राइब लिए उसको घरन लेगी और इसको कपड़े के एक सुर्वार का बना दे और उसके बाद एक बना था यह कमीज मोस्पीरा के लिए मैंने का कि मैंना आपकी शलवार ले आउंगा ले आउंगी तो फिर जो है ना आप इस कमीद के साथ पहेंना तो ये वाला कमीद जो है ना मैंने मुस्किरा का सिलाई किया है इसमें भी ये जो है लगा लिया है लाइस बगारा और इसकी शल्वार ले आऊंगी तो ये सूथ जो है ना बोट तिरा बर वर अज़ है ठीक एखा लें और ये कटे रखे थे ये जो है ना मैंने सिलाई कर ली आए और इंशालला कल जैसे ही टायम लगेगा मुझे अभी ये भी कटे रखे हैं लेकिन अभी टायम नहीं है करें तकर दख 6 7 तो ये भी इसमान ना तो यह मैने शापर में डाल दिया है और वीडियो भी मेरी नहीं पर मुकमल हुति तो इंशाला मिलों विकनल नЕXT विलोग में तब तक चलिए इजाज़ चाहती हूँ अलाहाफिज पाकिस्तान जिहन दाबाद